स्टूडेंट्स, ये एमसीक्यू सीरीज़ है सेट्स चैप्टर की, जो आपको सेट्स टॉपिक है उस चैप्टर की। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, which of the following set is not possible. कौन सा इनमें से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसका सेट नहीं बनाया जा सकता। तो मैं आपको साथ साथ एमसीक्यू के साथ साथ थोड़ा कंसेप्ट भी समझाते जाऊंगा। सेट क्या होता है, जो वेल डिफाइंड हो, ठीक है, और जो डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स हो, जिसके अंदर क्या हो, अलग अलग ऑब्जेक्ट्स हो। तो वेल डिफाइंड मतलब जो हर हर एक पर्सन डिफाइन कर सके। प्राइम नंबर अप टू हंड्रेड, अगर आपको बोला जाए प्राइम नंबर्स निकालो हंड्रेड तक, तो सब निकाल सकते हैं। Even prime numbers up to hundred वो भी पता है। Letters forming the word school, school को कौन कौन लेटर्स बना रहा है, एक एस बना रहा है, सी बना रहा है, एच बना रहा है, ओ बना रहा है, एल बना रहा है। ये पांच लेटर स्कूल को बना रहे हैं। अगर ये तीन क्वेश्चन किसी से पूछे जाएं तो सब इसका आंसर एक जैसे ही देंगे, क्योंकि ये वेल डिफाइंड है। मगर आपको बोला जा रहा है ऑनेस्ट पर्सन्स, वो पर्सन जो ऑनेस्ट हैं, तो क्या पता कोई ऐसा पर्सन हो जो मेरे साथ तो ऑनेस्ट हो मगर किसी और के साथ ऑनेस्ट नहीं हो, तो ये वेल डिफाइंड नहीं है। इसलिए इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ए, ऑनेस्ट पर्सन से सेट नहीं बनाया जा सकता, ऑनेस्ट पर्सन का सेट नहीं बनाया जा सकता। तो ये आपका फर्स्ट एमसीक्यू है। इसी टाइप के एमसीक्यू आपको आएंगे, क्योंकि मैं वही उठा रहा हूँ जो आपके पुराने प्रीवियस पेपर्स में आए हैं। सेकंड आपके सामने है, which of the following is not a set. इस वर्ड का जो ये प्रिंसिपल वर्ड है इसका जो सेट बनाओगे वो क्या क्या बनना चाहिए, मैंने आपको बताया था, ठीक है। पहले पी लिख लो, फिर आर लिख लो, फिर आई लिख लो, फिर एन लिख लो, फिर सी लिख लो। अब जो एक बार लिख दिया उसको बार बार नहीं लिखना है, तो आपने आई भी एक बार लिख दिया, पी भी एक बार लिख दिया, ठीक है। तो अब रह गया ए ओ एल, तो ये आ गया P R I N C L, princil, P R I N C L, तो इसका ए ऑप्शन है, ठीक है। बाकियों में और भी ज़्यादा लेटर्स हैं तो वो ऑप्शन नहीं है, तो ये है प्रिंसल, इसका ए ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर थर्ड, आप पढ़ सकते हो। आपको क्या बोला गया है, सोल्यूशंस निकालने, किसके सोल्यूशंस निकालने, ये इक्वेशन है, इसके सोल्यूशन निकालने। तो ये तो सबको आती है, x square minus three x plus two is equal to zero. तो बच्चों कैसे करेंगे, x square minus two x minus two, splitting the middle term कर ली, ठीक है। फिर इसके बाद x कॉमन आ गया, x minus two minus one भी कॉमन ले लिया, x minus two. तो इसके दो ऑप्शन आए, एक x minus वन और एक x minus two. तो इसके आंसर क्या आ गए, एक वन आया और एक टू आया। तो वन टू वाला कौन सा है, डी ऑप्शन, ठीक है। ये नंबरिंग थोड़ी सी गलत है क्योंकि नेट से निकाले गए हैं अलग अलग टाइप के क्वेश्चन, तो ये नंबरिंग आपने वैसे ही करनी है जैसे हम चल रहे हैं। तो ये फोर्थ क्वेश्चन है, ठीक है।
फोर्थ क्वेश्चन क्या है, x एक नेचुरल नंबर है और जिसका स्क्वायर से नाइन माइनस करो तो वो ज़ीरो आता है। ठीक है, नेचुरल नंबर बोला है, x क्या होना चाहिए, नेचुरल नंबर। बी ऑप्शन में माइनस थ्री है, माइनस थ्री तो इंटीजर होता है तो ये नहीं आएगा। सी ऑप्शन में एक इंटीजर है माइनस थ्री, तो ये भी नहीं आएगा, नेचुरल नंबर। ठीक है, अब डी ऑप्शन में दोनों नेचुरल हैं और ए ऑप्शन में भी दोनों नेचुरल हैं, मगर ऐसा नेचुरल नंबर जिसका स्क्वायर करने के बाद नाइन से माइनस करो तो वो ज़ीरो आएगा। तो इस इधर एक नाइन भी है तो नाइन का स्क्वायर एट्टी वन, एट्टी वन में से नाइन माइनस करो कभी भी ज़ीरो नहीं आएगा, तो इसका भी ए ऑप्शन है। क्यों? क्योंकि जो ये थ्री है, आप थ्री नेचुरल नंबर भी है और थ्री का स्क्वायर करोगे और फिर उसको नाइन से माइनस करोगे तो आपको ज़ीरो ही मिलेगा। ठीक है, तो ऐसे करते हैं एमसीक्यू, आपको पूरे पूरे सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं होती, आप ऑप्शन से भी एलिमिनेट कर सकते हो जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये आपका फोर्थ क्वेश्चन था। अब चलेंगे हम फिफ्थ क्वेश्चन पे। ठीक है, तो आप बने रहिए, आपको सेट्स के सारे एमसीक्यू कराए जाएंगे। अब इसमें बोला है जो ए है उसके पास पांच एलिमेंट्स हैं और बताओ कि जो टू है इसके बीच में कौन सा सिंबल आएगा। मैंने आपको बताया था अगर आपके पास एक सेट है ए, उसके पास कोई भी एलिमेंट्स है, तो अगर आपने बताना हो कि फाइव ए के पास है तो आप बिलोंग्स टू का साइन डालते हो, फाइव बिलोंग्स टू। वैसे टू ए के अंदर है तो आप बोलोगे टू बिलोंग्स टू ए, तो सी ऑप्शन है। ठीक है, आई होप आपको ये अच्छे से समझ आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या इस एक्स के पास नाइन है? नहीं है, तो हम बोलेंगे nine does not belongs to, तो इसका ऑप्शन नंबर डी है। ठीक है, अगर कोई एलिमेंट उसके अंदर बिलोंग करे तो बिलोंग्स टू सिंबल, और अगर बिलोंग्स नहीं करे तो डज नॉट बिलोंग्स टू, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया। अब हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is the correct representation, इनमें से कौन सा ऐसा है जो इस सेट को बताएगा। ठीक है, क्या बोलता है, x is a positive integer, integer तो होना चाहिए पॉजिटिव, तो आप देख सकते हो बी के पास नेगेटिव इंटीजर है तो बी तो नहीं होगा। ठीक है, अब और ऐसा होना चाहिए जिसका क्यूब हमेशा फिफ्टी से छोटा हो, क्यूब हमेशा फिफ्टी से छोटा हो। आपको पता है फाइव का क्यूब वन ट्वेंटी फाइव होता है और ये तो फिफ्टी से छोटा नहीं है तो इसका ए भी नहीं आएगा। ठीक है, अब देखो वन टू थ्री भी आ गए और ज़ीरो वन टू थ्री भी आ गए। ठीक है, मगर इसने बोला है पॉजिटिव इंटीजर, तो बच्चों मैं आपको बता देता हूँ ज़ीरो एक ऐसा नंबर है जो न्यूट्रल होता है, जिसको ना पॉजिटिव बोलते हैं ना नेगेटिव बोलते हैं, इसलिए ज़ीरो डी वाला ऑप्शन भी नहीं आएगा। तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, सी। तो आप देख सकते हो मैं ज़्यादा सॉल्व नहीं कर रहा, मैं बेसिकली एलिमिनेशन मेथड लगा रहा हूँ।
ठीक है, तो आपने भी एमसीक्यू ऐसे ही सॉल्व करने हैं जैसे मैं कर रहा हूँ, तो आप देखोगे आपके एमसीक्यू मैथमेटिक्स के बड़ी जल्दी सॉल्व होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट है सेट्स के रिलेटेड तो प्लीज़ बताइए, आपको लेक्चर प्रोवाइड किया जाएगा। ठीक है, तो इसका आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, option number C, option number C आपका करेक्ट है। और अगर आपको मैथ के फंडामेंटल के रिगार्डिंग कोई लेक्चर चाहिए तो आप वो भी बताइए, आपको वो भी प्रोवाइड किया जाएगा। फंडामेंटल इन द सेंस, जैसे आपको नंबर्स के बारे में अगर कोई डाउट है तो आप वो उसमें वो भी डिस्कस किया जाएगा, जो आपकी मर्जी है। ठीक है, तो ये आपके पास एक सेट है वन थ्री फाइव सेवन, आपने इसको सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना है। ए आपके पास क्या है one three five seven so on. Set builder आपने देखना है इनमें से कौन सा इसको सेटिस्फाई करेगा। तो ये देखो ये क्या बोल रहा है, फर्स्ट वाला एक्स टू एन है, टू मतलब इवन नंबर, इसके पास तो सब इवन नंबर नहीं है तो पहला तो नहीं आएगा। ठीक है, अब बोल रहा है एन नेचुरल नंबर है, तो सेकंड ऑप्शन, थर्ड और फोर्थ। सेकंड वाला बोलता है एन स्क्वायर माइनस वन, डालो नेचुरल नंबर, साथ में बोल रहे हैं ना सबके नेचुरल नंबर डालने हैं, ये इधर लिखा हुआ है, तो डालो नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर कहाँ से शुरू होता है, वन से। जैसे आप वन डालोगे तो ये ज़ीरो आ जाएगा, ज़ीरो आपके पास नहीं है तो आपका बी भी कैंसिल हो गया। फिर आप वन डालो थर्ड वाले में, थर्ड आपके पास क्या है टू एन प्लस वन, जैसे आपने वन डाला तो थ्री आया। ठीक है, तो हमारा तो वन से शुरू है तो इसलिए आपका थर्ड भी नहीं आएगा। मगर जो डी है, डी आपका कौन सा ऑप्शन है टू एन माइनस वन, आप इसमें पहले वन डालोगे एन को तो आपका वन मिलेगा, एन को टू डालोगे तो आपको थ्री मिलेगा, एन को थ्री डालोगे three into two six minus one आपको फाइव मिलेगा। तो डी आपका करेक्ट है, जिससे आपको ये सारे आंसर मिलेंगे। तो ऐसे करेंगे हम ये वाला क्वेश्चन। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन अगर आप ध्यान से देखो तो बोला गया है आपके पास एक सेट है ए, एक सेट है बी और दोनों का माइनस करना है। पहला सेट कौन सा आपके पास वन टू थ्री फोर, दूसरा सेट है आपके पास थ्री फोर फाइव सिक्स। आपने माइनस करना है, मतलब इस सेट में से जो ये एलिमेंट है ये सारे के सारे बाहर निकालने, बाहर निकालने। ठीक है, जो ये पहला वाला सेट है इसमें से ये वाले सारे एलिमेंट निकाल देने हैं। तो आपने सबसे पहले देखना है कौन कौन से एलिमेंट दोनों के पास हैं। तो आप देख सकते हो थ्री फोर इसके पास भी है, इसके पास भी है। तो एलिमेंट किसके निकालने हैं, इस पहले वाले के, जो पहला वाला होता है उसमें से निकालने होते हैं। तो जो थ्री फोर है आपने बाहर निकाल दी, जैसे ही आपने थ्री फोर बाहर निकाल दिए तो स्टूडेंट्स आपको क्या बच गए वापस, ए के पास क्या मिल गया वन और टू, क्योंकि ए में से आपको बी के एलिमेंट निकाल देने हैं, ए में से बी के एलिमेंट बाहर निकाल देने हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर है सी।
अब इस साथ साथ में मैंने आपको बोला था आपको कंसेप्ट भी बताऊंगा, तो मैं आपको डिफरेंस का थोड़ा सा कंसेप्ट बता देता हूँ। ये आपके पास एक सेट है ए, ये आपके पास है एक सेट बी, ठीक है। तो स्टूडेंट्स जो आपका डिफरेंस वाला पोर्शन है वो ये होगा, ए माइनस बी इसको बोलते हैं, ए माइनस बी इस वाले पोर्शन को बोलते हैं। ये जो पोर्शन है इस वाले पोर्शन को क्या बोलते हैं, ए माइनस बी, ठीक है। जो ये वाला पोर्शन है इस वाले पोर्शन को क्या बोलते हैं, ए माइनस बी। और ये कैसे मिलता है, ये आपके पास पूरा ए है, इसमें से जो ये वाला बी है, ये जो आपको क्या दिख रहा है, बी दिख रहा है, इस ए में से जो ये बी है ये पूरा निकाल देना है, बाहर निकाल देना है। तो जो पीछे बच जाएगा ये वाला, इसको क्या बोलते हैं, A minus B. I hope आपको डिफरेंस का मीनिंग समझ आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो प्लीज़ आप मेरे से पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में। बच्चों हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। सेम क्वेश्चन है, ए आपका वन टू थ्री फोर है, बी आपका थ्री फोर फाइव सिक्स है, मगर आपको पूछा गया है बी माइनस ए। अब क्या करना है बच्चों, बी के एलिमेंट लिखने हैं थ्री फोर फाइव सिक्स, उनमें से माइनस करने हैं ए के एलिमेंट। ए का एलिमेंट कौन है, वन टू थ्री फोर। तो आपको सबसे पहले क्या देखना है कि इन दोनों में कॉमन कौन से हैं, जो दोनों में है वो कौन से हैं, थ्री फोर इसमें भी है और थ्री फोर इसमें भी है। तो निकलेंगे कौन से, ये बी है, बी में से ए वाले बाहर निकालने, ए के कौन थे इसके अंदर थ्री फोर, तो बाहर निकाल दिए, तो रिमेनिंग कौन रह गया, फाइव और सिक्स। तो इसका ऑप्शन नंबर है फाइव माइनस फाइव और six, option D. Next question है जो क्वेश्चन नंबर इलेवन है, क्या बोला गया है, क्या ए माइनस बी और B minus A always correct होते हैं? तो हम बोलेंगे ये ऑलवेज करेक्ट नहीं होते हैं, कभी कभी करेक्ट होते हैं और कभी कभी क्या होते हैं, फॉल्स होते हैं। तो क्योंकि आप एग्जाम्पल नाइन्थ टेंथ क्वेश्चन में देख लो, सेट तो सेम है मगर ए माइनस बी इक्वल नहीं है, तो ये ट्रू है नहीं, ये फॉल्स है। तो इसका कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी। वैसे बच्चों हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, आपको बोलना है ए माइनस बी और बी माइनस ए इक्वल है, ए माइनस बी और बी माइनस ए इक्वल है, तो बताओ ए और बी कैसे कैसे एलिमेंट होंगे। तो ये तभी हो सकता है जब ए और बी इक्वल होंगे। ए और बी क्या होंगे, इक्वल। अगर ए और बी इक्वल होंगे मतलब अगर आप ए लेते हो वन टू और बी लेते हो वन टू, दोनों इक्वल है। अब आप माइनस करो तो जैसे आप ए में से बी माइनस करोगे तो सब निकल जाएंगे, फाइव रह जाएगा, और अगर जैसे आप बी में से ए माइनस करोगे तब भी सारे निकल जाएंगे, ठीक है। तो ये कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी। अब ये जो इसके साथ बाकी चीज़ें इक्विवेलेंट सेट्स, डिसजॉइंट, एम्प्टी, ये मैं आपको अभी बताता हूँ थोड़ी देर बाद, ठीक है। तो पहले आप ये क्वेश्चन कर लो, अभी हम इसको भी डिस्कस कर लेते हैं इक्विवेलेंट सेट्स क्या होते हैं।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नंबरिंग आप अपने हिसाब से कर लेना, नंबरिंग नेट से क्वेश्चन निकाले गए हैं। ठीक है, तो आर एक सेट है रियल नंबर्स का, एस रैशनल नंबर है, तो ये आर है। ठीक है, ये किसका सेट है, रियल नंबर का, इसके अंदर एक एस है, ये कौन है, रैशनल नंबर। तो बोलता है आर में से एस निकाल दो, आर में से एस निकाल दो। जब रैशनल निकल गए रियल में से तो कौन बच गए, इररैशनल, क्योंकि आपको पता है जो रियल नंबर है वो किससे बनता है, रैशनल और इररैशनल। तो जब रैशनल निकाल दिए, ये जो रैशनल थे ये बाहर निकाल दिए, तो पीछे कौन बच गए, इररैशनल। तो ये आपका आ गया सी ऑप्शन। I hope आपको इतना सा समझ अच्छे से आया होगा। अब स्टूडेंट्स, अब हम समझते हैं अपनी टर्म्स जो हमारी इस एमसीक्यू में आई थी। वो फर्स्ट टर्म्स क्या थी, इक्विवेलेंट सेट। क्या थी वो, इक्विवेलेंट सेट। तो मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया था सेट्स के दो सेट्स को इक्विवेलेंट तब बोलते हैं, ये दो सेट्स हैं, एक ए और एक बी, इन दोनों को इक्विवेलेंट सेट कब बोलेंगे, जब इनके अंदर total numbers of element same होंगे। मैं नंबर बोल रहा हूँ, नंबर ऑफ एलिमेंट्स क्या होंगे, सेम। इसका मीनिंग पता क्या है, अगर आपके पास एक सेट है ए, उसके पास है वन टू थ्री, और एक सेट है बी, उसके पास है ए बी सी, तो ये इक्विवेलेंट है क्योंकि इसके अंदर भी तीन एलिमेंट है, इसके अंदर भी तीन एलिमेंट। नंबर बोल रहा हूँ मैं, एलिमेंट की बात नहीं कर रहा, मैं नंबर की बात, नंबर की बात कर रहा हूँ, तीन तीन एलिमेंट ही होंगे। हाँ, वो सेम भी हो सकते हैं और अलग भी हो सकते हैं। जैसे अगर आपके पास है वन टू और इसके पास है एक्स वाई, तो ये भी इक्विवेलेंट है क्योंकि इसके अंदर total number of element same है, इसके पास भी दो एलिमेंट, इसके पास भी दो एलिमेंट। तो ऐसे सेट्स को हम क्या बोलते हैं बच्चों, इक्विवेलेंट सेट्स बोलते हैं। फिर नेक्स्ट इसके अंदर है डिसजॉइंट सेट्स। तो मैं आपको डिसजॉइंट सेट्स भी बता देता हूँ। सेट के जितने भी एमसीक्यू में जो भी न्यू टर्म्स आएंगे वो हम साथ साथ डिस्कस करेंगे। अगर आपको तब भी कोई डाउट लगता है तो आप प्लीज़ मेरे को बताइए। अगर आपके पास एक सेट है ए और एक सेट है बी, आप देख सकते हो दोनों अभी दूर दूर हैं, इनके बीच में कुछ भी कॉमन नहीं है, नो कॉमन एलिमेंट। अगर दो सेट्स के बीच में कुछ भी कॉमन नहीं हो तो वो दोनों सेट्स क्या होते हैं, डिसजॉइंट सेट्स। उनके बीच में कुछ भी कॉमन नहीं होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके पास एक सेट है ए, उसके पास है वन टू, एक सेट है बी, उसके पास है थ्री, तो आप देख सकते हो इनमें कुछ भी कॉमन नहीं है, तो ये डिसजॉइंट सेट्स होते हैं। और एम्प्टी सेट्स वो होते हैं बच्चों जो खाली होते हैं, जिनके अंदर कोई भी एलिमेंट नहीं होता। तो ये थी कुछ टर्म्स जो हमने आज डिस्कस भी की और ये कुछ एमसीक्यू हमने सेट्स के सॉल्व भी किए। तो नेक्स्ट लेक्चर में आपको सेट्स के और एमसीक्यू मिलेंगे जिनका लेवल भी थोड़ा सा ही होगा, साथ साथ हमारा जो डिफरेंशिएबिलिटी और Limits है उसके एमसीक्यू भी हम कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर भी एमसीक्यू वाले करेंगे। ठीक है, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। अगर कोई भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए। I hope आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा। Thank you students, have a nice day.